और इस कैमरे से काफ़ी सारी हॉलीवुड मूवीज़ की शूटिंग हुई है, काफ़ी सारे टीवी सीरियल्स, नेटफ्लिक्स और वेब सीरीज़। आज हम बात करने जा रहे हैं Canon 5D Mark II full frame DSLR camera की। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा, इससे लिए हुए सैंपल फोटोज़, इससे ली हुई सैंपल वीडियो, क्या इसका प्राइस है, क्या इसकी स्पेसिफिकेशन है, क्या ये कैमरा आज की तारीख में आपको लेना चाहिए या नहीं, तो इन सभी सवालों का जवाब आपको मिल जाएगा। चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो गाइस चैनल को कर लें subscribe और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। Canon 5D Mark II एक बहुत ही स्पेशल और लेजेंड कैमरा है। ये कैमरा लॉन्च हुआ था 2009 में, तो आप इमेजिन कर सकते हैं ऑलमोस्ट 13 साल पुराना हो चुका है और ये साल तो ऑलमोस्ट ख़त्म होने को आ गया, तो लगभग मान लीजिए ये 14 साल पुराना है। लेकिन जिस वक्त ये कैमरा लॉन्च हुआ था उस वक्त one of the best camera माना जाता था, क्योंकि ये कैमरा फुल एचडी में 30 फ्रेम पर सेकंड तक वीडियो शूट कर सकता था। और इस कैमरे से काफ़ी सारी हॉलीवुड मूवीज़ की शूटिंग हुई है, काफ़ी सारे टीवी सीरियल्स, नेटफ्लिक्स और वेब सीरीज़ पूरी की पूरी इस डीएसएलआर से शूट हुई है। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि इस छोटे से डीएसएलआर से कितने हाई लेवल की मूवीज़ और प्रोडक्शन शूट हुआ है। इस कैमरे की टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के बारे में बात की जाए तो वो जायज़ नहीं होगा, क्योंकि ये कैमरा टेक्निकल स्पेसिफिकेशन से काफ़ी ज़्यादा बढ़ के है। अगर हम बात करें इसकी आईएसओ रेंज की तो 100 से लेके 6400 तक जाती है और जिसको कि हम एक्सपेंड करके 25600 तक ले जा सकते हैं। और क्योंकि इसमें आपको फुल फ्रेम का बड़ा सेंसर मिल रहा है तो आपकी लो लाइट कैपेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन हो जाती है। और अगर हम इमेज की बात करें तो 21 मेगापिक्सल के ये फ़ोटोज़ शूट करता है और 21 मेगापिक्सल काफ़ी अच्छा साइज़ रहता है, ना तो बहुत ज़्यादा कम है और ना ही बहुत ज़्यादा है। फ्रेम पर सेकंड की बात करें तो 4 फ्रेम पर सेकंड में ये शूट कर सकते हैं, तो इसलिए ये कैमरा portrait photography वगैरह के लिए काफ़ी अच्छी चॉइस रहेगा। लेकिन अगर आपको sports, action, wild life photography वगैरह करनी है तो तब आपको ज़्यादा एफपीएस वाले कैमरे की ज़रूरत पड़ेगी। उसके अलावा अगर हम वीडियो की बात करें तो वीडियो में ये कैमरा मोस्टली मैनुअल फोकस पे ही काम करेगा। autofocus, कंटिन्यूस ट्रैकिंग इस कैमरे में आपको नहीं मिलेगी। हाँ, आप वीडियो रिकॉर्ड करने से पहले एक जगह अपना फोकस लॉक कर सकते हैं और फिर वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर लें। लेकिन जो आपको एक अच्छा एडवांटेज इस कैमरे में मिल जाता है वो ये है कि आप इसमें अलग से माइक्रोफोन, माइक को लगा सकते हैं, तो आप बहुत ही अच्छी ऑडियो कैप्चर कर पाएंगे। अगर आपको प्रोफेशनल ऑडियो चाहिए तो डेफिनेटली ये कैमरा काफ़ी अच्छा रहेगा। लेकिन अगर हम इसकी स्क्रीन की बात करें तो स्क्रीन आपको फिक्स मिलती है, इसमें आपको फ्लिप आउट स्क्रीन नहीं मिलती। उस वजह से अगर आपको व्लॉगिंग करनी है या यूट्यूब के लिए वीडियो बनानी है तो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो सकता है, तो इसलिए आपको अलग से इसमें एक्सटर्नल मॉनिटर अटैच करना पड़ेगा या कुछ ऐसा मिरर या सेल्फी मिरर टाइप का लगाना पड़ेगा ताकि इस स्क्रीन को आप सामने की तरफ देख सको।
अगर आपके पास H D M I monitor है, सस्ते से आ जाते हैं, तो आप उसको इसमें ऐसे कनेक्ट करके यहाँ पे हॉट शू माउंट पे लगा सकते हो। तो फिर ये जो स्क्रीन में जो भी चीज़ें दिख रही है आप उस बड़े मॉनिटर पे देख सकते हो। तो अगर आपको यूट्यूब के लिए वीडियो बनानी है, व्लॉगिंग करनी है, तो ये इतनी अच्छी चॉइस नहीं रहेगा। हालांकि अगर आप कैमरे के पीछे रहते हैं, आप और लोगों की वीडियो बनाते हो, आप सिनेमैटिक वीडियो बनाते हो, तो तब कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आप तो कैमरे के पीछे रहोगे तो आपको पूरी की पूरी स्क्रीन में क्या दिख रहा है सारी चीज़ें दिखाई पड़ेगी। तो तब आपको एक फ्लिप आउट स्क्रीन की ज़रूरत है ही नहीं। अगर इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात की जाए तो काफ़ी अच्छी इसकी सॉलिड बॉडी है, साढ़े आठ सौ ग्राम इसका वजन है। पीछे से एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, तो कुछ ऐसी आपको स्क्रीन मिलती है। तीन इंच से ऊपर की स्क्रीन है, टच स्क्रीन नहीं है, तो जो भी आपको नेविगेशन वगैरह करना है इन सब बटन्स के थ्रू ही करना पड़ेगा। आपको यहाँ पे एक अलग से डायल मिल जाता है, उसके अलावा ऊपर में तो डायल है ही, तो आपको जो भी सेटिंग्स चेंज करनी है आप शटर स्पीड, एपर्चर यहाँ से चेंज कर सकते हैं और शटर स्पीड आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। उसके अलावा आपको ऊपर में एक टॉप एलसीडी स्क्रीन भी मिल जाती है जहाँ पे आप अपनी सारी सेटिंग्स देख सकते हैं। हर चीज़ के लिए आपको डेडिकेटेड बटन्स इसमें मिल जाते हैं, तो आपको मेनू के अंदर जाने की इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती। और आप इस तरफ से देखिए, यहाँ पे आप अपना headphone, mic, USB port, HDMI ये सारी चीज़ें कनेक्ट कर सकते हैं। देखिए आपको तमाम किस्म के यहाँ पे पोर्ट मिल जाते हैं। आप इसमें अलग से डीसी पावर सोर्स भी कनेक्ट कर सकते हैं, तो आप कंटिन्यूसली इसको पावर दे सकते हैं अगर आपको कई घंटे शूटिंग करनी है। अगर हम वीडियो रिकॉर्डिंग लिमिट की बात करें तो एक वक्त में 30 मिनट की ही इसमें वीडियो बन सकती है, तो 30 मिनट के बाद आपको वापस से दोबारा वीडियो स्टार्ट करनी पड़ेगी। और इस कैमरा के अंदर आपका सी एफ एक्सप्रेस कार्ड पड़ता है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ, साइड में पड़ता है। और ये जो आपका सी एफ एक्सप्रेस कार्ड होता है ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है अगर हम इसको एस डी कार्ड से कंपेयर करें। एक बार मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ, ये ऑलमोस्ट लोहे का होता है। तो आप देख सकते हैं ये मेरे हाथ में सी एफ एक्सप्रेस कार्ड, और ये काफ़ी रोबस्ट होता है, ऑलमोस्ट पूरा मेटल का होता है। जो आपका एस डी कार्ड है वो प्लास्टिक का होता है और वो यूजुअली जल्दी ख़राब हो जाते हैं। और ये जो कार्ड है काफ़ी फास्ट भी होता है, तो इसकी रीड एंड राइट स्पीड भी काफ़ी अच्छी होती है। तो इसमें आपको ये कार्ड मिल जाता है एस डी कार्ड के बजाय। और ये जो आपका कार्ड है वो इधर पे साइड में पड़ता है और इसमें आपको काफ़ी बड़ी बैटरी मिल जाती है। नीचे से ऐसा दिखता है, बैटरी यहाँ पे पड़ती है इसकी। बैटरी का साइज़ देखो कितनी बड़ी बैटरी है। तो अगर आपने बैटरी को पूरा चार्ज कर लिया तो आराम से 700, 800, इवन 900 या 1000 फ़ोटो भी ये ईज़िली निकाल देगी।
और बिल्ड क्वालिटी औसम है, जब आप हाथों में इसको फील करते हैं तो लगता है कि यार आपने कोई कैमरा पकड़ा है। और ये कैमरा ऐसा है कि इवन जब इसका शटर काउंट कई कई लाख तक पहुंच जाता है उसके बावजूद भी ये एकदम परफेक्टली काम करता रहता है। तो इसी वजह से इसको लेजेंडरी कैमरा बोला गया है। कुछ तो इसमें बात होगी तभी आज की तारीख में भी इतना पुराना होने के बावजूद भी सेकेंड हैंड मार्केट में ये काफ़ी महंगा बिकता है। अब देखिए इसका सेंसर कितना बड़ा है, आपको ये मिरर दिख रहा होगा, आपके एक ए पी एस सी वाले कैमरे के मुकाबले काफ़ी बड़ा आपको ये दिखाई दे रहा होगा। ये पूरा का पूरा 35 एम एम का सेंसर है, तो इसलिए जब भी आप इसमें कोई lens यूज़ करेंगे तो आपको बैकग्राउंड ब्लर भी ज़्यादा मिलेगा, मैक्सिमम बैकग्राउंड ब्लर मिलेगा, आपको पूरी फोकल लेंथ मिलेगी, कोई क्रॉप फैक्टर नहीं होगा और आपकी लो लाइट परफॉर्मेंस भी ज़बरदस्त रहेगी। अब इस कैमरे का autofocus फोटोज़ में काफ़ी अच्छा है, 9 autofocus पॉइंट आपको इसमें मिल जाते हैं। डायनामिक रेंज इतनी अच्छी नहीं है, लगभग 11 की है, तो अगर आपको landscape फोटोग्राफी वगैरह करनी है तो उसके लिए इतना अच्छा नहीं है। तो अगर आपको इससे करनी है landscape फोटोग्राफी तो आप एक्सपोजर ब्रैकेटिंग का यूज़ करें, मल्टीपल एक्सपोजर के डिफरेंट शॉट्स लें और फिर उनको कंबाइन कर दें लाइट रूम में, ताकि आपको एक हाई डायनामिक रेंज वाली फ़ोटो मिल सके। उसके अलावा गाइस इसमें आपको कोई भी फ्लैश नहीं मिलता, तो अगर आपको फ्लैश यूज़ करना है तो आपको अलग से एक्सटर्नल फ्लैश इसके ऊपर अटैच करना पड़ेगा। यूजुअली जो canon के जितने भी फुल फ्रेम कैमरा आते हैं उसमें आपको फ्लैश नहीं मिलता, मोस्टली प्रोफेशनल कैमरा में फ्लैश होते ही नहीं है। फ्लैश मोस्टली जो आपके ए पी एस सी है, जो एंट्री लेवल कैमरा होते हैं, उसी में आपको मिलते हैं। इस कैमरे से लिए हुए कुछ सैंपल फोटोज़ मैं स्क्रीन पे डाल देता हूँ और इमेज क्वालिटी गाइस एक्सीलेंट है। मोस्टली मैंने इसको portrait photography के लिए यूज़ किया क्योंकि मेरे हिसाब से portrait फ़ोटोज़ के लिए बहुत ही एक्सीलेंट ये कैमरा है। 4 फ्रेम पर सेकंड आपको मिलते हैं और आपके portrait में सब्जेक्ट इतना ज़्यादा मूव अराउंड नहीं करता, तो क्योंकि इसका autofocus थोड़ा पुराना है तो उस हिसाब से portrait photography के लिए एकदम नंबर 1 चॉइस ये बन जाता है। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे आपके फ़ोटोज़ आए हैं। तो अगर आपको एक बैकअप कैमरा चाहिए, आप वेडिंग फोटोग्राफर हैं, आपको एक बैकअप कैमरा चाहिए, वेडिंग में आप डिफरेंट बैकग्राउंड ब्लर वाले उनके ग्रूम के या ब्राइड के फ़ोटोज़ वगैरह लेते हो, तो ये बहुत अच्छी चॉइस रहेगा। इवन आप इसको स्टूडियो के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन आपको इससे रिजल्ट्स मिल जाएंगे। लेकिन अगर आपको landscape फोटोग्राफी करनी है, स्पोर्ट्स फोटोग्राफी करनी है, तो तब ये इतनी अच्छी चॉइस नहीं रहेगा। तब शायद canon 80D या canon 90D या जो अभी आपके लेटेस्ट mirrorless कैमरा आ रहे हैं Canon EOS R7 या R10, वो ज़्यादा बेहतर चॉइस आपके लिए रहेंगे। लेकिन क्योंकि ये पुराना है तो आपको काफ़ी cheapprice में मिल जाता है और आपको क्योंकि फुल फ्रेम का सेंसर मिल रहा है तो एक एक्सेलेंट चॉइस बन जाएगा, क्योंकि ये कैमरा आज की तारीख में आपको लगभग 25 से तीस हज़ार रुपये में ईजिली मिल सकता है सिर्फ कैमरा की बॉडी सेकेंड हैंड मार्केट में, जो कि बहुत ही बेहतरीन प्राइस है, क्योंकि इतने कम प्राइस में एक फुल फ्रेम कैमरा जो कि वीडियो भी शूट कर सकता है मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और फुल फ्रेम कैमरे के तो अपने फ़ायदे होते ही हैं, आपको ज़्यादा बैकग्राउंड ब्लर मिलता है, लो लाइट परफॉर्मेंस बेहतर रहती है और इमेज क्वालिटी एक्सीलेंट रहती है। इस कैमरे से ली हुई एक सैंपल वीडियो भी मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया, इस कैमरे में आपका कंटिन्यूस autofocus नहीं है वीडियो में, तो एक जगह आपने autofocus फिक्स कर दिया तो वहीं वो फिक्स रहेगा, या फिर अगर आपको फोकस मूव करना है तो आपको मैनुअली फोकस करना पड़ेगा। अगर आप इसको मैनुअल फोकस मोड में यूज़ करेंगे वीडियो के लिए तो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट्स आपको मिल जाएंगे। वो जो मूवीज़ वगैरह जिनकी मैं बात कर रहा था वो सब मोस्टली मैनुअल फोकस वाले मोड पे ही शूट हुई हैं। तो देखिए कैसी वीडियो इससे आपको मिलती है।
तो गाइज़ अभी जो आप ऑडियो सुन रहे हैं वो डायरेक्टली इसके बिल्ट इन माइक से है और मैंने अभी इसको ये जो सामने पिलर है इसके ऊपर इसका फोकस फिक्स कर दिया है। इस कैमरे में आपका कंटिन्यूस autofocus मोड नहीं है वीडियो में, तो अगर मुझे अब इस जगह से कहीं और फोकस को मूव करना है जैसे कि उस बैकग्राउंड पे, तो मुझे वापस से फोकसिंग करनी होगी। देखो अब फोकस होगी तो फोकस यहीं का यहीं फिक्स रहेगा। तो कुछ ऐसी आपको इससे वीडियो क्वालिटी मिल जाती है। हालांकि मैं ये कहूँगा कि वीडियो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, आप देख सकते हैं कितने अच्छे से आपको कलर्स निकल के आ रहे हैं इसमें। देखिए कितनी अच्छी आपको इमेज क्वालिटी इससे मिल रही है, कलर्स वगैरह बहुत ही प्यारे निकल के आ रहे हैं कैमरा से। तो अगर आपको मैनुअल फोकसिंग करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है या आप अपना फोकस एक जगह फिक्स कर सकते हैं और फिर वीडियो को स्टार्ट करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इससे भी बेहतरीन सिनेमैटिक वीडियोस बना सकते हैं। लेकिन ये कैमरा यूट्यूब के लिए वीडियो बनाने और व्लॉगिंग के लिए इतना अच्छा नहीं है क्योंकि इसमें आपको फ्लिप आउट स्क्रीन नहीं मिलती, तो आप अपने आप को फ्रेम में नहीं देख पाएंगे। तो ये ही सिर्फ एक या दो ड्रॉबैक लगे मुझे इस कैमरा से वीडियो में। लेकिन अगर आप कैमरे के पीछे रहते हैं और आप और लोगों की वीडियो बनाते हैं या सिनेमैटिक वीडियो बनाते हैं तो आप बेहतरीन वीडियो इस कैमरा से भी बना सकते हैं।
अब गाइस फाइनल क्वेश्चन, क्या ये कैमरा आपको लेना चाहिए 2023 में या नहीं? तो अगर ये कैमरा आपको मिल जाता है पच्चीस हज़ार के आसपास, तीस हज़ार भी मेरे हिसाब से थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा इसका, पच्चीस हज़ार या सत्ताईस हज़ार के आसपास अगर आपको ये कैमरा बॉडी मिल जाती है तो आप डेफिनेटली इसको ले सकते हैं क्योंकि आपको एक फुल फ्रेम कैमरा मिल जाएगा। फुल फ्रेम के अपने फ़ायदे हैं, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। तो अगर इस प्राइस रेंज में आपको ये मिलता है तो डेफिनेटली आप इसको ले सकते हैं। आप इसको as a backup camera body use कर सकते हैं अगर आप एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर हैं वेडिंग फोटोग्राफर हैं और अगर आप सोच रहे हैं कि मुझे एक फुल फ्रेम कैमरा चाहिए और आपका बजट लो है तो डेफिनेटली इस कैमरे को ले लें। इससे आप वीडियो भी शूट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप कैमरे के पीछे रह के शूट करना प्रेफर करते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि इसमें फ्लिप आउट स्क्रीन नहीं है तो आप व्लॉगिंग या यूट्यूब के लिए वीडियो बनाना चाहते हो तो उसमें आपको थोड़ी सी दिक्कत होगी। लेकिन सिनेमेटिक वीडियो बनाने के लिए भी ये एक्सीलेंट चॉइस बन जाता है, क्योंकि इसमें अलग से आपको माइक भी मिलता है। तो गाइस अब ये आपका डिसीजन है कि क्या ये कैमरा आपके पैमानों पे खरा उतर रहा है या नहीं, क्या आप इसको लेना प्रेफर करेंगे या नहीं। और एक और चीज़, इस कैमरे के शटर काउंट की टेंशन मत लेना। अगर आपको 1 लाख, 2 लाख या 3 लाख शटर काउंट वाला भी ये कैमरा मिल रहा है तो भी आप इसको ले सकते हैं, क्योंकि इस कैमरे का शटर बहुत ही रेयरली फेल होता है। इवन 10-10 लाख, 15-15 लाख होने के बावजूद भी ये काम करता रहता है। तो इतनी एक्सीलेंट इसकी बिल्ड क्वालिटी है इस कैमरा की। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप अपने स्टेटस पे, ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे और हमारे चैनल को और ज़्यादा ग्रोथ मिले। और गाइस चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना।